नमस्कार आदाव आप सभी का स्वागत है न्यूस क्लिक में मैं हूँ सुमेधा आज की डेली रांड़ आप के इस एपिसोड पर हम दिखाने वाले हैं आपको देश और दुनिया की बड़ी खबरे आईए एक जलक डालते हैं आज की हमारी खबरों की ओर आज की हमारी सबसे बड़ी खबर है Electoral Bonds पर Transparency in Elections एक बहुत ही बड़ा मुद्धा उभर कराया है 2019 के चुनाव में सरकार से काफी बड़े सवाल पूछे जा रहे थे प्लिटिकल पार्टी की फंडिंग पर आज सुप्रीम कॉट ने एक बड़े रूप से ये कहा है कि Electoral Bonds से जो फंडिंग होती है प्लिटिकल पार्टी को उस पर रोक नहीं लगाई जाएगी इस बड़े फैसले के साथ सुप्रीम कॉट ने ये भी कहा है कि काफी प्लिटिकल पार्टी को रिवील करना पड़ेगा इसको लगाना पड़ेगा ताकि ट्रांसपरीम को ने रोक नहीं लगाई है पर ये फिर भी एक अच्छा कदम है ट्रांसपरेंसी की ओर Now let's take a look at the discussion that our editor-in-chief Parabir Purkhayasta had with Vipul Mudgal on the same issue परीबात तो फैसला है क्या है जो सुप्रीम कोट अंतरीम फैसला के रूप में दिया है कहा है कि इसके बारे में फाइनल हेरिक बाद में होगी अब तभी वो अपना फैसला सुनाएंगे सुप्रीम कोट ने एक अंतरीम फैसला दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि जो जानकारियां उनके पास नहीं है वो जानकारियां उन्हें चाहिए कि मसलन कि किस पुलिटिकल पार्टी को इलेक्टोरल बॉंड से कितना पैसा मिला अब तक उसको वो सील्ड कवर में इलेक्शन कमिशन को दें और इलेक्शन कमिशन के साथ में मेरे ख्याल से सुप्रीम कोट उसके बाद शेयर करेगा उन्हें 15 मई तक का टाइम दिया है और 30 मई के आसपास या उसके बाद वो एक से उसकी सुनवाई आगे बढ़ाएंगे तो मुझे लगता है कि इसमें कोई हर्ज नहीं है पहली बात तो यह है कि उनके कीyes को आगे तक समझने की जरूद है और इसको आगे बढ़ाने की जरूद है तो यह ऑगी बात ठीक है कि election के ठीक बीचों बीच ये कह पाना कि इसके उपर हम बैंड लगा दें तो उनको थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था हालंकि जो petitioners थे उन्होंने ये मांग की थी कि इसके उपर एक आप अंतरिम रोक लगा सकते हैं फिलाल के लिए हमारी दूसरी बड़ी खबर है political violence जो कि कल first phase of elections जो हमारे देश में हुए थे उसमें बहुत ही अलग-अलग जिलों से और अलग स्टेट से political violence के काफी instances सामने आये हैं सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आंध्रप्रदेश की जहां पर एक TDP worker की मौत भी हो गई काफी ऐसे instances आये जिसमें काफी लोगों के नाम voters list से हटा दिये गए थे और इन के चलते हुए काफी clashes भी हमें दिखे वेस्ट बेंगॉल में वीजपी और TMC के workers में काफी बड़ से भी जहां पर पुलीस ने fire किया था हवा में केराना जिले में उसके अलावा गादिर चोली महराश्रा में भी एक बड़ा बॉम जो है उसका भी attack हुआ था महराश्रा में तो काफी अलग अलग तरह की instances आये हैं पर first phase of election अब खतम हो चुका है और दूसरा phase 18 April को है अब हम चलते हैं हमारे उन्तराश्ट्रERE section की और जहां से बड़ी खवर जो हम कल से फॉलो कर रहे हैं वह है जुलियन असांच की arrest की whistleblower wikileaks founder जूलियर & जूलियन असांच को कल arrest कर लिया गया था उनका जो से असाइलम है एक विड़ोरियन की खबरे लीग की थी उस US media freedom को crush करते हुए एक national security के नाम पर media freedom को किस तरह से US crush कर रहा है Julian Assange का arrest उसका एक example है अब हम आपको दिखाना चाहेंगे खास चर्चा Julian Assange के arrest और media freedom के बारे में आये देखते हैं as we all know Julian Assange has been arrested taken out of the Ecuadorian embassy and is now in British custody to talk about this we have Renata Avila a very well known lawyer and a civil rights activist in Latin America and actually a digital rights activist for the entire world Renata bad day for the world and its and freedom particularly freedom of press because the inter governmental body had already given a directive to the Ecuadorian government that Julian cannot be arrested without a proper legal process he cannot be extradited cannot be handed over to the British government in this way the Ecuadorian government has really disregarded that advisory and also what the world opinion was saying about this well basically the Ecuadorian government it went when even beyond this the Ecuadorian government completely ignored its obligations under international law and uh it it was brutal we are at a crossroads we are really in a in a defined moment at this moment should be defined by principles and courage that's uh that's uh my point of view for the for the international community I would say this is jeopardizing the right to know of the people outside the u.s. and outside the western world if we have unequal right to know and if any person trying to elevate that right to exercise the right for us because that that that's the crime of the crime of Julian Assange is that he's not not American and that he has opened up he's a truly international journalist that his internationalism has been so powerful that he without making a profit without being like a elevated as many gurus get elevated when they create an app to make us slaves of our devices he did the opposite he created a public interest technology and then he innovated so much in journalism and open up the ability for anyone anywhere in the world without paying a cent without being to know the the precisely the the kind of documents uh those in power do not want to know uh us to know and they do not want us to know because if we know what is really going on behind closed doors we will get really upset thank you donata for being with us the real crime of real crime of julian assange is speaking truth to power the fundamental task of all media is he ke saat daily roundup ke is episode mein bas it na hi desh aur videsh aur elections ki anhyak khabrong ko follow karne ke liye log on ki jiye hamaari website pa www.newsklik.in subscribe ki jiye hamaari youtube channel ko or follow ki jiye hama facebook pa r dekhne ke liye shukriya k thank you